Ek Strong Mindset को हम कैसे क्रिएट करें जिससे कि हम हर चैलेंज को, हर सिचुएशन को ईज़िली हैंडल कर सकें, उसे हम ईज़िली फेस कर सकें। Hi, my name is Priti and welcome to my channel Jazba. तो चलिए स्टार्ट करते हैं और इसी को लेकर बात करते हैं। हम अपने माइंड में आलतू फालतू की बेकार की चीज़ों को भरते रहते हैं, इसलिए हमारा माइंड सही तरीके से वर्क नहीं करता है। जैसी चीज़ें हम अपने आसपास एक्सपीरियंस करते हैं, जैसी चीज़ें हम अपने आसपास देखते हैं, सुनते हैं या फिर पढ़ते हैं, वैसे ही हमारे थॉट्स बनते हैं। उनका सीधा असर हमारे ऊपर पड़ता है। वैसे ही हमारे बोल होते हैं और वैसे ही फिर हमारे काम भी होते हैं।
इसलिए जितना
जितना हो सके ऐसी नेगेटिव चीज़ों से अपने आप को बचाइए। नेगेटिव लोगों से, नेगेटिव बातों से और नेगेटिव फैलाने वाले लोगों से खुद को दूर रखिए। आपके माइंड को जो सबसे ज़्यादा इस टाइम अफेक्ट कर रहा है वो है आपका फ़ोन, जिस पर आप दिन रात लगे रहते हैं, जिस पर लगे रहने से आपको टाइम का भी अंदाज़ा नहीं लगता है। सुबह उठने से लेकर रात में सोने तक हर वक्त आप अपने फ़ोन पर लगे रहते हैं और सारी नेगेटिविटी आपको आपके फ़ोन से ही मिलती है। आसपास के चीज़ों से अब हमारा ज़्यादा मतलब नहीं रह गया है, हमारा ज़्यादा मतलब हमारे फ़ोन से है। इसलिए ये ज़रूरी हो गया है कि हम अपने फ़ोन को खुद से थोड़ा दूर ज़रूर करें। यही वजह बनता है आपकी बीमारियों का, यही वजह बन रहा है आपके अंदर टेंशन और एंजाइटी का, और इस चीज़ पर आपका कंट्रोल नहीं हो पा रहा है। ये आपके सोचने समझने की कैपेसिटी को भी दिन ब दिन कम कर रहा है। आपके मेंटल हेल्थ पर ये बहुत ही गहरा असर डाल रहा है। फ़ोन से खुद को दूर रखने की कोशिश करिए। ये इम्पॉसिबल नहीं है, ये पॉसिबल है अगर आप चाहेंगे तो। इसके लिए आप अपने पूरे दिन का शेड्यूल बनाइए। अगर आपके पास पूरे दिन करने को काफ़ी कुछ होगा तो बेवजह आप अपने फ़ोन से चिपके नहीं रहेंगे। बेवजह आप टाइम पास के लिए अपने फ़ोन को स्क्रॉल नहीं करेंगे।
अपने
अंदर स्पिरिचुअल बुक्स को पढ़ने की हैबिट डेवलप करिए, क्योंकि ये हमें सही राह दिखाते हैं। पढ़ना हमारे माइंड के लिए एक डाइट का काम करता है और जब हम अपने माइंड को सही डाइट देते हैं तो वो अच्छे से वर्क भी करता है। इसलिए पढ़ना बहुत ज़रूरी है। पूरे दिन भर में कोई एक टाइम अपने पढ़ने के लिए फ़िक्स कर दीजिए। कुछ अच्छी बुक्स ज़रूर पढ़िए। इससे हमारी सोच भी पॉजिटिव बनती है। हमारी अच्छी और पॉजिटिव सोच हमें भगवान से कनेक्ट करके रखती है।
अगर हम अच्छी सोच रखते हैं तो हमें यूनिवर्स वैसी ही अच्छी चीज़ों को डबल करके हमारे पास लौटाता भी है। जितना आप अच्छी चीज़ों से अपने आप को घेर के रखेंगे, उतना ही ज़्यादा आपका माइंड और ज़्यादा क्रिएटिव और पॉजिटिव बनेगा। दूसरों की बुराई करने से भी बचिए, क्योंकि कोई कैसा भी हो उसे सुधारने का काम आपका नहीं है, क्योंकि आप खुद भी परफेक्ट नहीं हैं। हम हमेशा दूसरों की गलतियां निकालने में लगे रहते हैं या फिर किसी की कोई एक बात को पकड़ कर बैठ जाते हैं और हर वक्त उसी के बारे में सोचते रहते हैं। ऐसा करने से हम कभी भी अच्छी चीज़ों पर ध्यान नहीं दे पाते हैं या फिर हमारे माइंड में अच्छी चीज़ें आ ही नहीं पाती हैं। हमारे माइंड में कुछ अलग, कुछ नई बातें क्रिएट ही नहीं हो पाती, क्योंकि हम हर वक्त ऐसी ही चीज़ों को करने की प्रैक्टिस कर रहे हैं और ऐसे ही फिर हम बनते भी जाते हैं, क्योंकि हम प्रैक्टिस भी इसी की कर रहे हैं। अच्छी चीज़ों को करने में हमें थोड़ी प्रॉब्लम तो होती ही है, है ना? जो चीज़ें हमारे लिए ठीक नहीं हैं उसी चीज़ को करने का हमारा बार बार मन करता है, क्योंकि वो काफ़ी इजी होता है और उस चीज़ में हमें मज़ा भी आता है। लेकिन अगर आप कोई चीज़ पाना चाहते हैं, अगर कोई चीज़ आप ठीक करना चाहते हैं, तो आपको अपना मन उसमें लगाना पड़ेगा, उस चीज़ में अपना इंटरेस्ट जगाना होगा, उस चीज़ को करने की प्रैक्टिस डालनी होगी और धीरे धीरे करके आपका उसमें फिर मन भी लग जाएगा। जैसे आप अपने फ़िज़िकल हेल्थ का ध्यान रखते हैं, अपने फ़िज़िकल हेल्थ को अच्छा बनाए रखने के लिए आप अच्छी डाइट लेते हैं, आप एक्सरसाइज करते हैं, उसी तरीके से आपको अपने मेंटल हेल्थ की भी केयर करनी है, उसको भी आपको अच्छी डाइट देनी है, यानी कि अच्छे इन्वायरमेंट में रहना है, अच्छे लोगों के साथ रहना है, अच्छी थिंकिंग रखना है, आपको मेडिटेशन करना है, नेचर से कनेक्ट करके रखना है। ये सारी चीज़ें आपको मेंटली फिट रखेगा।
खुद पर
यकीन रखिए, फिर आप चाहे जैसे भी हैं, चाहे जैसे का मतलब ये है कि अगर आपको हमेशा किसी न किसी का साथ चाहिए, अगर आपके अंदर किसी चीज़ का डर है, फिर भी आप अपने आप को ये भरोसा दिलाइए कि आप कुछ भी कर सकते हैं। खुद के लिए अच्छा सोचना शुरू करिए, आप बहुत कैपेबल हैं। किसी भी चीज़ को इनिशिएटिव लेना शुरू करिए, इससे आपका आपके ऊपर ट्रस्ट बिल्ड होगा। इससे आप किसी भी रिस्क को लेने से डरेंगे नहीं, आप इंडिपेंडेंट बनेंगे और इमोशनली ये आपको स्ट्रॉन्ग भी बनाएगा। कोई भी टफ सिचुएशन आएगी, आप उस चीज़ को ईज़िली हैंडल कर लेंगे, उसका सल्यूशन आप ईज़िली निकाल पाएंगे।
और बाद में आपको खुद इस चीज़ पर यकीन नहीं होगा कि आपने ऐसे सिचुएशन को कैसे ईज़िली हैंडल कर लिया। और धीरे धीरे करके ऐसे ही आपका विश्वास खुद के ऊपर मजबूत होता जाएगा।
कोई भी चीज़।
इतनी मुश्किल नहीं होती है, हम खुद उसे मुश्किल बना देते हैं क्योंकि हम पहले से ही उसे मुश्किल मान लेते हैं। हम ये मान लेते हैं कि ये बहुत टफ है, ये चीज़ मुझसे नहीं हो पाएगा। और जहाँ हम ऐसा मान लेते हैं वहीं पर हमारी कैपेबिलिटी आधी हो जाती है। जब हम हिम्मत करके किसी चीज़ को करना स्टार्ट करते हैं तभी वो धीरे-धीरे हमारे लिए आसान बनती है। लेकिन यहाँ ज़रूरी ये है कि आप अपना मन, अपने माइंड को कहाँ लगा रहे हैं। आप जहाँ और जिस फील्ड में अपने माइंड को लगाएंगे वो उसी चीज़ में एक्सपर्ट होता जाएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिए और सब्सक्राइब भी करिए। मिलती हूँ अगले वीडियो में। अपना ध्यान रखिए। Have a nice day. Bye bye.